हेलो ध्रेंट्स अभी तक हमने पिछले वी टुटियोरियल में असाइनमेंट आपरेटेर पढ़ाँ। आप हम पढ़नेवाले हैं। इंक्रीमेंट और डिक्रीमेंट अपरेटर का मीन्स वाहिले समझेहे कि इंक्रीमेंट और क्या है। Increment का मतलब होता है increase यानि Add करना eddieChild या बढ़ाना हम कहें हिन्दी में ब्रिध और decrement का मतलब होता है decrease करना यानि घटाना यानि गमी करना हिन्दी में हम खें सकते है कि बृद्धि और कमी increment and decrement ठिक? Operator पर ना हो कि ये क्या होते ह। यह हम जाते हैं, तो increment and decrement operator में सबसे पहले हम जाले कि इसमें एक operand होता है और दो operators use होते हैं, operators means, कोई भी symbols, plus, addition, minus, यह सारी चीज़ें क्या होती है, addition, substraction, multiplication, division, ठीक, लेकिन इसमें क्या-क्या use होता है, addition and substraction, सिर्फ दो ही operators use होते हैं, और plus plus या minus minus, इस तरह से operators use होते हैं, और एक operand, operand जाए पहले हो जाए बाद में लगाओ, यह होता है क्या, increment and decrement operator तो सबसे पहले समझते, increment and decrement operator को हम लिख कैसे सकते हैं, जैसे plus plus yum, yum plus plus, minus minus yum, yum minus minus, कोई भी variables हम ले सकते हैं, a plus plus, plus plus a, minus minus b, b minus minus, लेकिन इनमें भी दो categories होती हैं, ठीक, increment का मतलब क्या होता है, increase करना, यानि plus, plus plus yum, और yum plus plus, यह होता है क्या, increment operator, ठीक, और दूसरा होता है, decrement operator, तो decrement में, minus minus yum, या yum minus minus, यह होता है, decrement operator, फिर इनको दो category में रखी गई हैं, क्या prefix and postfix, तो prefix क्या होता है, जिनके पहले operator लगा हो, फिर आफरेंट आता हो, यानि plus plus yum, minus minus yum, यह क्या होता है, prefix, और दूसरा क्या होता है, postfix, तो postfix में क्या होता है, m plus plus, और m minus minus, यह क्या होता है, postfix operator, तो हम आगे पढ़ेंगे tutorials में, कि हम इन operators का program में कैसे use करते हैं, यह सारी चीजें मैं विस्तृत बताऊंगा, लेकिन अभी में increment and decrement operators समझें, चीजें, तो increment का मतलब बढ़ाना, और decrement का मतलब घटाना, तो कह सकते हैं, कि increment में plus plus operator use होता है, और decrement में minus minus operator, और prefix और postfix क्या होता है, increment and decrement operator में, तो prefix मतलब जिनके पहले operator लगा हो, फिर operator लगा हो, offerend मतलब जो भी variables का नाम होता है, ठीक, और postfix का मतलब होता है, कि पहले offerend, फिर operator आए, तो M plus plus, M minus minus, यह क्या हो जाते हैं, postfix, और plus plus M minus M, यह क्या हो जाते हैं, prefix, तो दोस्तों, आज हमने increment and decrement operator पढ़ा, और आगे भी टुटोरियल्स में, आफ रिटर्स पढ़ेंगे, और बहुत सारी चीज़े पढ़ेंगे, तब तक के लिए आप हमारे पिछले टुटोरियल्स देख सकते हैं, तब तक के लिए, बाई!